आपको पाला जाने का समय नहीं मिलता होगा आपके बाल भी रूखे सुखे हो गए होंगे तो आज मैं ऐसी होम रेमेडी लेके आए हूँ जो आप घर में ही करके अपने बालों को सिल्की और शाय नहीं कर सकते हैं इसके लिए हमें चाहिए जैल भी ले सकता है और यह वैसलीम है इससे मैं आपको बताती हूँ कि अपने बालों को कैसे सिल्की बना सकते हैं सबसे पहले इससे हां काट लेंगे इस तरीके से इस तरीके से काट के इसकी स्कीन को अलग कर लेंगे फिर चम्मस की सहायता से हम इसका गूद्दा निकाल देए ते हैं यह देखिए इसके बाद इससे हम निकाल देएंगे इस तरीके से हम पूरा इसका जेल निकाल देएंगे यह हमारे बालों को काफी इच्छा मुलायन कर देता है और जड़ना भी बंद हो जाएगा आप अगर इससे लगाएंगे हफते में तो इससे बाल हमारे बहुत डैमेज हो जाते हैं यह देखिए यह निकल गया यह हमारा इतना अमल गया आप और ले सकते हैं फिर इसे हमें मिक्सर में पीस लेना है फ्रेंड क्योंकि यह बहुत ही तरह हार्ट आपका है तो आपको चम्मत से नहीं भूल पाएगा तो इस तरह से निकाल लेना है फिर मिक्सर में इसे पीस लेना है मिक्सर में पीसने के बाद फ्रेंड यह कुछ इस तरह का हो जाएगा मैंने पहले मिक्सर में पीस लिया था बिल्कु स्मूथ साब पेस्ट बन जाएगा इसका फिर हमें इसमें थोड़ी सी वैसलीन को आड़ कर देंगे आ और इसे भी इसी के साथ मिक्स कर देंगे बीज बीज में मेरा मिठ्ठू बोल रहा है तो उसे एग्णोर कर दीजी वह हमेशा चिलाता रहता है यह देखें यह मिक्स हो गया है इस तरीके से आप अपने बालों को अच्छे से धुल ले उसके बाद इसे लगाएं से तञञा है यह देखिये यह पूरा मिक्स हो गया है अब इसे हम थोड़ा थोड़ा लेके इस तरह से अपने बालो में लगाएंगे इस तरह हम अपने पोर्य बालो में लगा लेंगे Pocket इत्वे अध़ी अधे ओल्यासा ने रिख जो है तो कैसा दिख रहा है का Casey do गेसे हम पूरे बालों में लगा लेंगे फिर इसके बार इसे रख देंगे दो तीम फ़न पर पे आप अपने बालों को धोईंगे ताकि यह हमारे बालों को पोसादे सखर पूरे अच्छी तरीके से आप आप फिर देखेंगे इसको यूज करने के बाद कि आपके बाद कितने ज्यादा सिल्की हो गया है इस तभी के से मुझे पूरे बालों में लगा लेंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सुब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू